वेलकम तो एक्स्टर गैन में आपको सागत है दोस्तों आज मैं वाइफाई से रिलेटेड एक बग को मैं आपको बताने वाला हूँ जैसे ही आप किसी भी आइपड के डिस्प्ले को आफ करते यह स्लिपिंग मोड मेर चला जाता है तो क्या होता है दोस्तों आपका जो वाइ करना चाहता हूँ कि इस बग को आप किस तरह से फिक्स कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए वीडियो को देख लेते हैं जैसे कि अगर आपका वाइफाई आपके आइपड से कनेक्ट है और दोस्तों आप कुछ भी डाउनलोड कर रहें या अप्लोड कर रहें तो क्या होता है द दिखाऊंगा कि किस तरह से यह डिजेबल हो जाता है वाइफाई जैसे आपका यह आइपड स्लीप मोड पर चला जाता है तो दोस्तों मैं सबसे पहले अपना क्या करता हूँ मॉवाइल का जो है वाइफाई और स्पॉट अन कर लेता हूँ ओके तो दोस्तों अभी दिखा कर लेते हैं वाइफाई को एंड दोस्तों आप देख सकते हैं यहां अभी कनेक्टेड दिखा रहा है यह अभी कनेक्टेड है दोस्तों इस डिवाइज का नाम है दोस्तों देख सकते हैं फ्री है भाई यह मेरे मॉवाइल का हाट्सपॉट का नाम है और आप देख सकते हैं connect है वन डिवाइस connected अगर आप इसका नाम देखना चाहते हैं तो वह भी मैं शो कर देता हूं इसका सेटिंग पर चलते हैं यहां पर Wi-Fi तो दोस्तों सेटिंग में आने के बाद यहां पर potable hotspot करके लिखा हुआ है तो जैसे ही मैं इसे click करता हूं तो गाइस आप यहां पर देख सकेंगे कि यहां पर फ्री है भाई दोस्ते फ्री है भाई इस एक्टिव तो दोस्तों हमारा देख सकते हैं oddspot जो है ओन है यह उपर से हम notification बार में भी देखेंगे वन डिवाइस connected तो दोस्तों यह वही है फ्री है भाई जो हमारे आईपैड में अभी connect है तो गाइस हमें क्या कर लेना है तो चलिए एक बार हम इसे sleep mode पर ले चलते हैं तो जैसे ही मैं इसे sleep mode पर ले चलूँगा तो हमारे यह देखेंगे आप यहां पर वन डिवाइस जो हमारा connect है भी उपर से scroll करता हूं और आपको दिखा देता हूं यह हमारा connect है यह जैसे ही हमारा एक second के अंदर दोस्तो यह तो गाइस आप देख सकते हैं कोई भी device अभी connect नहीं है तो जैसे हम इसे on करता हूं अपने device को यानि की iPad को on करता हूं तो यहां पर आपको देखने मिलेगा यह हम on कर लेते हैं तो जैसे हम on किये है हमारा device और यहां पर आप देख सकते हैं यह connect हो गया है तो गाइस आपको इससे थोड़ा बहुत समझ में आ रहा होगा कि जैसे हमारे यह iPad sleep mode पर चल दे जाता है तो हमारे जो है hotspot दोस्तों यह disconnect कर देता है अपने iPad जो है दोस्तों Wi-Fi यह automatically Wi-Fi disable हो जाता है तो गाइस क्या होता है देख और पर एक बार मैं आपको demo दिखा देता हूं यहां पर मैं अपना iPad को sleep mode पर click कर देता हूं और यहां पर आप देखेंगे mobile के hotspot पर यह अभी connect दिखा रहा है और जैसे ही एक second होते हैं यह no connect device तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह device connect हड़ चुका है जैसे ही फिर मैं इसे enable करता अपने iPad को यह देख सकते हैं यह connect दिखाना शुरू कर देता है तो guys problem यह है क्यों हो जाता है तो दोस्तों इसी को fix करने के लिए वीडियो मैंने बनाया तो guys आप सबसे पहले क्या करेंगे अपने setting वाले icon को click करेंगे and आप क्या करेंगे general पर चले जाएंगे general पर जाने के दोस्तों इस तरफ आपको reset का option नजर आने लगेगा तो reset में दोस्तों आप क्या करेंगे reset network setting यह आला दोस्तों reset network setting को आप click कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों अपना password क्लिक कर लेंगे तो password हम click कर लेते हैं तो दोस्तों password क्लिस्क करने के बाद यहां reset का इस तरह से कुछ option आने लगेगा तो आप simply इससे reset पर click लेंगे तो guys यह reset पर चला गया है आप देख सकते हैं ओके आपका यह iPad reset हो रहा है network से और इसके बाद क्या होगा दोस्तों हमारा पूरी तरह से Wi-Fi अपना enable हो जाएगा एंड हमारा कोई भी Wi-Fi जो है अभी sleep mode पर desirable नहीं रहेगा तो guys इसी के लिए वीडियो बनाया तो जैसे ही वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो please चैनल को subscribe कर लेजे और हमारी चैनल के साथ जोड़ जाएए इसी तरह से latest वीडियो हम लाते रहते हैं दोस्तों इसी के स open हो जूगा है तो guys इसे मैं थोड़ा सा इस तरह से वो कर लेता हूँ okay and आप देखेंगे इसे हम फिर से एक बार net जो है दोस्तों connect करते हैं तो guys यहाँ पर अभी no connect दिखा रहा है तो हमारा यह mobile का जो है hotspot इसे on कर लेते हैं okay यह on है hotspot and यहाँ पर no connect दिखा रहा है तो हम क device यह search नहीं कर पा रहा है तो हम क्या करेंगे सीधे इसके setting पर चलेंगे इस तरह से और यहाँ जैसे कोई नाम wifi का आता है तो हम इसे क्लिक करके इसे right click कर लेते हैं okay तब क्या हो है दोस्तों है हमारा wifi connect हो चुका है तो guys अब देख सकेंगे हमारा जो हाट स्पाट अभी connect हो चुका है यहाँ पर आप मॉइल में भी देखेंगे तो one device connected दिखा रहा है है यहाँ पर भी हमारा जो है connect हो चुका है तो guys देख सकते हैं यहाँ पर connect हो चुका है यहां भी दिखा रहा है कि one device connected तो एक बार चलिए हम sleep mode पर चलते हैं इसके बाद हमें पता चलेगा कि यह proper तरीके से work कर रहा है या नहीं तो guys आप देख सकते हैं यह connected है तो guys आपको इस तरह से कोई भी problem है तो देखें guys यह अभी भी disable है हमारा iPad बंद है और यहां पर अभी भ सकते हैं जो भी bug था issue था वो problem ही solve हो चुका है तो guys आप देख सकते हैं हमारा iPad अभी भी बंद है और यहां पर एक device connected शो कर रहा है तो guys इस तरह से अब इसे open कर लेते हैं अपने iPad को चलिए यह हमारा iPad open हो चुका है और यहां पर अभी भी यह one device connected दिखा रहा है तो guys वीडिय कमेंट बॉक्स पर मुझे कमेंट कीजेगा एंड हमारे चैनल के साथ जुड़ जुड़ जाए और हमारे चैनल को प्लीज सब्क्राइब कर लीजे तो guys आज के लिए इतना ही मिलते हैं next वीडियो पर